राश्ट मंडल संस्दिय संग के कारेकारी बैठक में राश्ट मंडल संग की कारेसिमिती के कारेकारी अध्यक्ष शेर पर्षन एक्सलेंसी यान लिडेन गेंगर जी इस राज के लोक्पिरे यसर श्री मुख्यमंत्री श्री हिमंद विश्वाश्शर्मा जी असम विधान सभा के मान्य अध्यक्ष श्री विश्वजीत देमारी जी केंद्री मंडल मंत्री मंडल के सदश्य रामेशर तेली जी माननी सांसद गन असम सरकार के मंत्री मंडल के सदश्य गन और सीपीए कारे समीती के सभी सदश्यकर मैं भारत की जनता की ओर से भारत की संसत की ओर से आप सब का हार देख अभी नदन करता हूं सागत करता हूं ये प्रफश्पा का विश्य है कि सीपीए की मद्दिवर्शिक कारे कारी की बैठर भारक में पहली बार आयर जित की जा रही है और विशेश रूप से इसके लिए में आसम विधान सबा के अध्यक्ष स्री विश्य जीत देमारी जी की सरहना करता हूं कि उन्होंने इस कारेकरी बैठर की करने के निन्ने का जिम्मेदारी समाली और विशेश रूप से राज्यक के मुख्यमंती जी ने इस बैठक को भविता देने का काम किया जैसा कि मुख्यमंती जी ने बताया कि असम भारत का पुर्वतर वश्यत है जो देश और दुनिया में बहुत खूद सूरत है यहां की खूद सूरत वादिया यहां की घाटिया यहां की मनुरम नदिया मा देवी कामवेका का प्रसीद मन्दिय यहां की बव संस्कति यहां की संस्कति धरवर और विवित्ता वाला यह पुरु प्रदेश भारत का सबसे महत्पूर्ण प्रदेश है माने सदश्यों राष्ट मंदल संसिदिय संग में नो रीजन के तरेपन देशों के एक सो असी विधान मंदल के सदश्य है यह सभी सदश्य सामविक रूफ से अपनी उत्कुष्ट परंप्राओं प्रभावी दितियों और नवचारों को साजा करती हुए संसिदिय लोकतंत को एक मजबूत और एक उचित प्लेट फाम देते हैं ताके हम अपने अनभूं को विचारों को अच्छे नोचारों को आपस में साजा करकर लोकतंती संसिदाओं को सशक्त कर सके मजबूत कर सके मुझे कुशी है कि कारेकारी समीती के चेर परसन उनके सक्रिस योगों से सीपे ने अंतर संसिदिय संगटन में एक विशेश दर्जा हासिल किया है और आज ये एक ऐसा बंच बन गया है जिसके माध्यम से हम अपने अनभों, विचारों, नोचारों, अपने अपने दीश के अंदर लोकतांती वयस्ताओं से किस तरीके से लोगों की जीवन में परिवर्टन ला सकते हैं इसके लिए व्यापक बन चुका है सातियों भारत लोकतांती मुल्यों और लोकतांती शाशन वयस्ता के अंदर प्रबल समर्तक है और राष्ट मंडल संग के अंदर भी एक सक्रिये और जवाब देई भागेदारी निभाता है दुनिया के एक सो देश से ज़्यादा देशों मैं आज भी लोकतंत है और दुनिया के अधिक्तम देश अपनी शाशन पद्दतियों को लोकतंत पद्दतियों के नुसाज चलाने के लिए लगातार प्रियास कर रहे हैं लेकिन भारत लोकतंत में एक विशिश इस्तान रखता है भारत का लोकतंत भौत प्राचिंतम है हमारी जीवन्षेली में हमारे कारे में हमारे विहार में दुनिया का सबसे प्राचिंत लोकतंत भारत का है और दुनिया के अंदर 130 करोड 130 मिलियन आबादी से ज़्यादा ये देश जहां पर लोकतंत की जड़े बहुत मजबूत है और लोकतंत हमें विरासत में बिला है हमने इस लोकतंती सोच और विचार को और आगे बढ़ाया है सतंता प्राप्ती के 55 वर्ष की गोरोशाली यात्रा में हमारा लोकतंत और सस्मत हुआ है मजबूत हुआ है परिपक हुआ है लोकतंत के प्रती नागरिकों का विश्वास भरोसा और बढ़ा है सत्रा आम चुनाओं के अंदर मतदाताओं की लगातार भागीदारी बढ़ने से जनता में और विश्वास और भरोसा भारत के लोकतंत के प्रती बढ़ा है केंदी विधाईकी के रूप में आठ सो से ज़्यादा मान्य सदश्य चार हजाल से ज़्यादा हमारे राज्यों के विधाईक तीन लाग से ज़्यादा पंचायत नगर पालिकाएं हमारा लोकतंत का धाचा ग्रामिन शित्र से लेकर ग्राम की छोटी इकाई जहां ग्राम पंचायत जिसे कहते हैं लोकल बोडीज लोकल ग्रामिन बोडीज कहते हैं वहाँ भी लोकतंतिक तरीके से वहाँ पर सदस्य चुने जाते हैं इसी तरयके से अर्बन इलाखे के अंदर भी लोकतांतिक तरीके से सदस्ट नहीं जाता है इसे लोकतन्त हमारे नीचे से उपढर तक हमारा लोकतन्त सशक्त है और इसमें देश के नबह मिलियन, नबह करोड से अधिक मदाता सकले रूप से भागिदारी दिवाते हैं और जिस सहज रूफ से जनता का जनादेश के आधार पर सत्ता का सहज इस्तांतन भारत में लोकतन्त में होता है इससे लगता है कि भारत का लोकतन्त बहुत सशक्त है, मजबूत है भारत का लोगतंद दुनिया का सबसे बड़ा कारिशी लोगतंद है सबसे जीवन्त और प्रगतिशी लोगतंद के लिए विभिन इस्तरों पर हम लगातार जनता से डारेक्ट लेक्षन के माध्यम से हमेशा जनादेश लेते हैं भारत के प्रधानमंती मान्य नयन मोदी जी के नित्त में हमारा देश लगातार हमारे नागरिकों के जीवन में सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन करते हुए एक सम्रद और विख्षित भारत के रुप में उबर रहा है भारत में सबका साथ, सबका विश्वास, सबके प्यासों से सभी लोगतान्तिस संस्ताएं यहाँ पर काम करती है हमारी कोशिश होती है कि अधिकतम जनता की भागीदारी लोगतान्तिस संस्ताओं के अंदर हो भारत की आजादी के 75 वर्ष पूर होने पर हम आजादी का अमरत मौश्व मना रहे हैं और ये अमरत मौश्व में हम लोगों की भागीदारी और बड़े लोगों का विश्वास और बड़े इसके लिए देश की सभी लोगतांति संस्ताय अमरत मौश्व के माध्यम से जन जन से जूट रही है जिस प्रकार राष्ट मंडल विविन देशों का समू है और सामाजिक कल्यान के लिए काम करता है उसी तरीके से भारत में भी 28 राज्यों और 8 संग राजिस्षित्नों से मिलकर एक देश बना है हमारी भोगोलिक, हमारी सांसकतिक, हमारी अलग-अलग कल्चर, अलग-अलग एक्टिविटीज, खान-पान, रहन-रन विवित्ताओं के होने के बाद भी हमारा लोक्तन्त और सशक्त हुआ है भारत एक देश ऐसा देश है जहां जितनी विवित्ता है उतना ही हमारा लोगतंत मजबूत होता चला गया है सातियों COVID-19 की विश्य व्यापी संकट ने हम सब को प्रवाइद किया है कोरवाना मामारी ने हमें सिकाया है कि हमें सामुजता के साथ एक जुटता के साथ बेशिक समश्याओं का मकाबला करना हमारी अब नई जरूत हो गए है इसते हमें कोशिश करना चीए कि हम किस तरीके से पूरे विश्च के देश मिलकर किसी भी चुनोतियों का किसी भी संकट का सामुइक्ता के साथ मुकाबला करें राष्ट मंडल देशों के हमारी लोकतांती संस्ताएं अपनी प्रतिबदताएं एउप्रसपर सहयोग के माध्यम से वेश्च चुनोतियों का मुकाबला करने में सक्षम है भारत जल्वाई उपरिवर्तन के लिए सामुइक्ता हल निकालने के लिए कोब 26 के अंतर अनुमतित लक्षों को प्राप्ट करने के लिए प्रतिबद है इसके लिए इंटरनेशनल सोरव एलाइंस जैसे इंसेंट सिडिवो ताकि नवी करनी उड़जा का अधिक्तम प्रियोग हो सके भारत SDG के लक्षों को प्राप्ट करने के लिए 2030 तक उस दिशा के अंदर महत्कुन कारी कर रहा है भारत के कुछ जिले जो पिष्ण है उन आकांश्री जिनों को मान कर विशेश रूप से SDG के लक्षों को तैस समय पर पूरा करने के लिए काम कर रहा है भारत वेशिक रूप से आर्थिक व्यापारिक समंदों को मजबूत करने के लिए सयोगियों देशों के साथ व्यापारिक समझोते कर रहे हैं ताकि हमारा दोनों देश या जिन देशों से हमारे व्यापारिक समझोते हों दोनों देश व्यापार की डश्टी से सम्रदों प्रयतन और अन्य श्यत्यों के अंदर हम सामुईक्ता से काम करके किस तरह से अपने अपने देशों को आगे बढ़ा सकते हैं सम्रद कर सकते हैं भारतिय संस्क्रती में पूरे विश्व को एक परिवार माना है हमारी संस्क्रती हमारी संस्कार में हमेशा हम वसुदेव कुटम कम की भावना से काम करते हैं सारे विश्व को एक परिवार मानते हैं और इसको मानकर हम काम करते हैं हमारा अटल विश्वास है कि विविन अंतराष्टे मुद्दों का समाधान आपसी बाचीत, चर्चा और राजनेक चर्चा समवास से होना चाहिए अंतराष्टी शांती और इस्तिता वेश्चिक सम्मर्दी के लिए आज अनिवार है इसलिए हमारी कोशिश वेती है कि पूरे विश्च के अंदर शांती रहे, इस्तिता रहे और सभी देश आपस मेश में बिलजुड कर काम करें इसके लिए हमारी लोगतांती संसताय संसत समय समय पर विविन देशों के संसताओं के साथ समवाध करती है ताकि सभी देशों में शांती रुष्टिता रहे, ताकि हम शांती रुष्टिता के माध्यम से अपने अपने देशों के अंदर वेश्ची कूर से संबधी और विकास कर सकें आईए ये मोका है जब हम राष्ट मंदल संसी संद के इस मंच के माध्यम से लोगतांती संसताओं को और मजबूत करें अपनी प्रतिबताओं को बोजाएं, विचार विमर्ष, अन्भोव विचारों को साजा करें और अपने अपने देश के अंदर इन लोगतांती संसताओं के माध्यम से सामाजी कल्यान कर सकें, जन जन का कल्यान कर सकें और ये लोकतान तिक सहस्ता हैं जितनी सक्षक्त होगी जितनी मजबूत होगी उतना ही हम जादा से जादा जनता का अधिक्तम कल्यान कर सकेंगे इसलिए आप यहाँ पर पदारे आपकी कारे कारी बेठक दिन भरा आज चलेगी विशों पर आप चर्चा करेंगे संभाद करेंगे और आप आज की ये चर्चा परिणाम पुरक होगी ताकि हम संपूर्ण विश्ष के अंदर शान्ती अधिता के साथ लोकतान्ती संस्ताओं को मजबूत करते हुए सशक्त करते हुए किस तरीके से अच्छी best practice को अलग-अलग लोकतांति संस्ताय आपस में अपनाए ताकि अपने अपने देश को लोकतंत को और मजबूत कर सके आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद जैहें